सब्सक्राइब और ये है बोट रॉकर्स एपिक्स बोट का एक निवली लॉंच नेक बेंड स्टाइल का एयर फोन और पिछले दो दिन से हम इसको यूज कर रहे हैं इसका एक क्विक अन्बॉक्सिंग वीडियो अल्री मेरे चैनल पर आप जाके देख सकते हैं लिंक हम विरो 40 millisecond का एक super low latency mode मिलता है touch controls के साथ आता ये neckband किस तरीके से neckband को आप अपने smartphone के साथ pair कर सकते हैं इसको reset किस तरीके से करना है touch controls किस तरीके से work करता है वो सब कुछ बताएंगे और अपना पिछला दो दिन का experience मतलब कि इसका पूरा review आपके साथ share करेंगे latency test के साथ टोटल आपको playback time mentioned है box 30 hours है इसके अलावास में आपको 12 mm का driver मिल जाता है magnetic birds है but magnetic birds के through media control function आपको इसमें देखने के लिए नहीं मिलता है IP export water and sweat shield आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाता है मतलब की हलका फुलका पानी का चीटा जो है वो यह neckband जहेल जाएगा Bluetooth version 5.3 देख काफी अच्छा देखने के लिए मिला instant voice assistant का feature मिल जाता है और quick charging का आपको support मिल जाता है मतलब की 10 minute charge करके आप 10 hour तक का playback time जो enjoy कर सकते हैं इस neckband के साथ 1 year का आपको warranty मिलता है और boat का service network इंडिया में काफी अच्छा है तो अगर आपके neckband में problem आता है तो आप easily service center पे replace करवा सक को यह कैसा लगा वो हम आपके साथ वीडियो में आगे share करेंगे नेक्स सेकर हम बात करते हैं इस earphone के build quality का तो यहां पर जो neckband वाला area काफी soft सा flexible सा आपको जो है silicon material यूज किया गया है दोनों साइड में आपको इस तरीके का plastic का capsule देखने के लिए मिल जाता है एक साइड यह यही multi function button है क्या क्या functions यह perform कर सकता है वो हम आपके साथ वीडियो में आगे share करेंगे इस neckband में आपको 220 mH का battery मिलता है और इसको charge करने के लिए यहां पर एक type C charging port मिल जाता है इधर आपको normal सा rubberized cable जो हो मिल जाएगा metal का ear tips है और इस तरीके का आपको यहां पर magnetic connection वाला design इसके कारण यह कान में को थोड़ा सा heavy लग रहा था और साथ ही इसका ear grip जो हमको उतना अच्छा नहीं लगा इसके लावा 1500 रुपीज के according हमको इसका build quality जो है वो उतना पसंद नहीं आया ठीक ठाक सा लगा थोड़ा सा और बेटर हो सकता था अभी आप देख सकते हैं कि जो आफ ऑन करने के लिए आपको इस multi function बटन को यूज करना पड़ेगा यहां पर यह जो magnetic design दिया गया है यह नहीं media controls के काम आता है नहीं on off करने के काम आता है यह जस्ट convenience के लिए है कि आपके neck पे जो है ना दोनों ear birds चिपक के रहेगा सब से पहले हम आपको दिखाते हैं कि कि इतना quickly boat rockers apex जो है ना अपने last connected device से connect हो जाता है तो यहां पर हम uncut record करेंगे अभी हम इसको 5 seconds तक present hold करके रखेंगे ताकि यह turn off हो जाए और जैसे यह turn off होगा मेरे android phone से यह disconnect हो गया है अब यहां पर वापस से हमको जो है इसको 5 seconds तक present hold करके रखना होगा और यहां पर आप light देखेंगे तो आपको पादा चल जाए यह turn on हो गया है turn on होते ही instantly within 2 seconds जो है यह last connected device से connect हो जाता है इस snack band को reset करने के लिए जो volume down के लिए आपको touch control मिलता है इसको आपको touch and hold करके रखना है 5 seconds तक साथ में आपको multifunction button को present hold करके रखना है 5 seconds तक तो यहां पर आप देख सकते है कि multifunction button and volume down का जो touch area है इसको हम just present hold करके रखेंगे 5 seconds तक and उसके बाद जो है आपको यहां पर LED light दिखेगा इस तरीके से red color में and उसके बाद जो है आपको यह neckband reset हो जाएगा and automatically यह pairing mode में आ जाएगा तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह red and blue color में blink कर रहा है मतलब कि यह pairing mode म आ गया है and जो last connected device था उससे यह disconnect हो गया है अब board के इस apex neckband को अगर आपको अपने android phone के साथ या किसी भी device के साथ pair करना है तो आपको simply bluetooth setting में आ जाना है pair device के उपर tap करना है available devices में आपको rockers apex देखने के लिए बिल जाएगा justice के उपर आपको tap करना है and यहां पर आप देख सकत इसा feature देखने के लिए नहीं मिलता है मतलब आप एक साथ दो device के साथ connect करके इसको use नहीं कर सकते हैं या दो devices के बीच में आप इसको switch करके use कर पाएं वैसा कोई भी feature आपको इसमें देखने के लिए नहीं मिलता है next अगर आपके connected phone पे कोई भी call आता है तो इस multi function button को single tap करके जो है ना आप call को answer कर सकते हैं और फिर से single tap करके जो है आप call को cut कर सकते हैं या end कर सकते हैं and call को reject करने के लिए इस multi function button को आपको double press करना है and आप call को reject कर पाएंगे इसके लाव आपने connected phone में अगर voice assistant enable करना चाते है इस neckband के through जो multi function button मिलता है इसको आपको triple press करना है and आप देख सकते हैं कि voice assistant जो इस तरीके से pop up हो जाएगा next media control features का अगर हम बात करें अगर आप कोई भी music या video play कर रहे है play या pause करने के लिए जो इस multi function button को आपको short press करना है and आप देख सकते है music जो वो pause हो गया फिर से short press करेंगे and music जो वो play होने लगा अगर आपको next track पे जाना है तो जो आपको volume up के लिए touch button मिलता है इसके उपर आपको double press करना है and आप next track पे जा सकते हैं and यहाँ पे जो touch response है इस neck band का आपको काफी सहीं लगा properly यह work करता है आप देख सकते हैं इस तरीके से हम next track पे switch कर पा रहे हैं अगर आपको previous track पे जाना है यह track को restart करना है तो आप volume minus button को double press करके previous tracks पे जा सकते हैं अगर आप music play कर रहे हैं तो आप restart कर सकते हैं and यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि जो touch controls है वो properly work कर रहा है next अगर आपको volume up करना है तो जो आपको volume minus button मिलता है इस से आपको volume plus button के तरफ swipe up करना होगा इस तरीके से and आप देख सकते हैं कि volume जो है वो increase हो रहा है मेरे connected phone पे अगर आपको volume को decrease करना है तो इसका opposite मतलब volume plus से volume minus button के तरफ आपको swipe करना होगा इस तरीके से and volume को आप decrease कर पाएंगे and यहाँ पर touch का response या touch control जो है वो properly work करता है इसके लावा इस neckband के साथ जो है आपको एक special bionic sound वाला mode देखने के लिए मिल जाता है तो अगर आप music play करना है और उस दोरान अगर आप इस multifunction button को double press करते हैं तो एक special bionic sound mode जो है वो activate हो जाएगा और कैसा sound quality है normal mode में और special bionic sound mode में वो हम आपके साथ वीडियो में आगे share करेंगे again अगर आपको normal mode में switch करना है तो इस multifunction button को आपको double tap करना है and आप normal mode में switch कर पाएंगे and जब भी आप special bionic sound mode से normal mode में या normal mode से special bionic sound mode में switch करते है तो एक voice notification आपको जो है आपके earphone पे सुनाई देगा so फड़ा फट से board के is neckband का latency test हम आपके साथ share कर देते हैं दो mode आपको मिल जाता है एक तो normal mode है और दूसरा एक 40 ms का आपको एक super low latency mode या beast mode देखने के लिए मिल जाता है beast mode या low latency mode enable करने के लिए जो है ना इस multifunction button को आपको 3 seconds तक present hold करके रखना है and जब beast mode enable होगा ना तो voice notification आपको आपके earphone पे सुनाई देदेगा और अब हम आपके साथ beast mode में कैसा latency मिलता है वो शेयर कर रहे है तो बोट के is neckband style earphone को जो हम पिछले दो दिनों से यूज कर रहे है फाइनली अगर हम अपना review आपके साथ share करें सबसे पहले latency test का बात कर लेते हैं तो जो beast mode या low latency mode आपको दिया गया है 40 millisecond का वो actually में work करता है casual gaming में low latency mode के साथ आपको ऐस सच कोई भी issue नहीं आएगा बट अगर आपको एकदम zero latency चाहिए तो फिर आपको एक wired earphone या headphone के साथ ही जाना पड़ेगा next अगर हम बात करते हैं इस neckband के sound quality का तो वो हमको काफी सही लगा boat का जितना भी earphone हम अभी तक try किया ना चाहे कोई neckband हो या फिर कोई TWS टाइप earphone हो उन सब में हमको सबसे best इसका लगा sound quality जितना हमको याद है sound quality में जो हमको एक problem लगा वो लगा loudness के regarding 100% volume पे हमको थोड़ा सा distortion फील हुआ अगर आप 70-80% volume पे play करेंगे music को तो आपको काफी अच्छा sound quality देखने के लिए मिलेगा और काफी loud भी ये रहेगा इसके अलावा इसमें जो आपको एक special bionic sound वाला mode देखने के लिए मिलता है वो थोड़ा सा bass boosted type का है वहाँ पे vocals थोड़ा सा कम clear रहता है बट अगर आपको bass चाहिए खाली तो आप special bionic sound वाला mode है उसको activate करके music जो है वो play कर सकते हैं बांकि battery backup का अगर हम बात करें तो full इसका battery तो अभी तक हम drain नहीं किया है 30 hours brand claim करती है easily आपको 25 hours से ज्यादा का battery life मिल जाएगा और 25 hours से ज्यादा का battery life एक अच्छा battery life है neckband के लिए अब यहाँ पर इस neckband का जो एक highlighting feature है ना touch control क्योंकि I think first time किसी neckband में आपको volume plus और minus के लिए जो इस तरीके का touch control देखने के लिए मिलता है touch control का feature जो है ना वो आपके TWS earphone में काफी सही रहता है because जो आपका TWS earphone रहता है वो आपके कान में लगा रहता है steady रहता है वो हिलता नहीं है जादा तो उस पर swipe करना जादा easy होता है जबकि यह जो neckband वाला area है ना यह काफी lose रहता है और यहाँ पर touch करना उतना सुविधा जनक नहीं लगा हमको जो touch का responsiveness है वो इसका काफी सही है बट फिर भी जो है ना उतना convenient नहीं लगा हमको यह touch control का feature इसके जगा button दिया जाता तो वो ही ज़्यादा सही रहता यहाँ पर जो हैं हम brands को just advise करेंगे कि यह जो touch control का feature है यह उतना convenient भी नहीं है और उतना useful भी हमको नहीं लगा इसके जगा बहुत सारा useful feature है जो आप 1500 के neckband में दे सकते हैं जैसे की आप quick switch का feature दे सकते हैं मेरा अभी भी जो है ना oneplus bullet wireless z जो सबसे पहला neckband आया था ना वो मेरा primary neckband हम इसी को use करते हैं किसी भी दो डिवाइस की बीच में आप easily switch कर सकते हैं अभी की time में maximum लोगों के पास दो phone है अगर दो phone नहीं है तो किसी के पास एक phone और एक laptop है नहीं है तो एक phone और एक smart TV है किसी भी दोडिवाइस की बीच में आप इस neckband को use कर सकते है quicklyआ आप switch कर सकते हैं and is oneplus bullet wireless z के जो कोई भी ऐसा एक proper neckband नहीं मिला जिसमें quick switch का button हो जिससे आप easily दो devices के बीच में switch कर सकते हैं तो यहां पर quick switch का जो feature है वो दिया जा सकता था वो ज्यादा useful होता या फिर dual pairing का feature दिया जा सकता था जो कि इस neckband में आपको देखने के लिए नहीं मिलता है boat के previous काफी सार neckband में dual pairing का feature मिलता है जो इसमें नहीं दिया गया है इसके लगा यह जो magnetic lock वाला design मिलता है इस पे कोई भी function assigned नहीं है at least इस पे media controls assigned रहता जैसे कि यह दोनो earbuds अगर magnetically lock है तो media जो है वो pause हो जाए जैसे इन दोनों को अलग करें तो जो भी आपका media या song या जो वो play होने लगे तो इस type का कोई function दिया जा सकता था तो यह सब जो हम features बता है यह ज़्यादा important और ज़्यादा useful होता इस touch controls के comparison में बांकि आपका क्या opinion आप comment section बताएगा इसके लगा इस neckband में आपको metal का ear tips मिलता है और इसके कारण यह कान में थोड़ा सा heavy feel होता है और उतना अच्छा ear grip नहीं मिलता है मतलब workout के समय, running करते हुए आप इस neckband को use नहीं कर पाएंगे हाँ अगर आप बैट के gaming कर रहे हैं, movies देख रहे हैं, videos देख रहे हैं, आप easily इसको use कर सकते हैं अगर आपको एक boat का neckband चाहिए, 1500 रूपीज का budget है, अच्छा sound quality चाहिए, gaming के लिए लेना चाहते हैं, casual gaming के लिए आप इस neckband को consider कर सकते हैं, बहुत ही strongly हम recommend नहीं करेंगे, बट आप इस boat rockers apex को consider कर सकते हैं बागी अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को like कर सकते हैं, कानल को subscribe कर सकते हैं, बिल्कुल free है इस neckband के regarding कोई भी doubt हो, query हो, आप comment section पूछ सकते हैं, मिलते नेक्स वीडियो में, bye bye, जै हिंद